Hello friend, naturopathy clinic में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर Hair fall की समस्या शुरू हो गई है तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे, एक्यूप्रेशर पॉइंट चिकित्सा से, magnet therapy अप्लाई करके, और उस एक्यूप्रेशर पॉइंट पे हम कौन से कलर थेरेपी से ट्रीटमेंट कर सकते हैं कि जिससे हमारे Hair fall की समस्या ठीक हो जाएगी। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आजकल Hair fall की जो समस्या है बहुत ही कॉमन हो गया है, सब में होता है, चाहे जेंट्स हो चाहे लेडीज़ हो। और ये सब प्रॉब्लम हो रही है जो केमिकल से यूज बनाए हुए शैम्पू को हम यूज कर रहे हैं, इसके लिए सब प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो Hair fall अगर स्टार्ट हो गया तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे, तो आइए हम देख लेते हैं कि हमारे हाथों में सुजोक चिकित्सा के हिसाब से ये जो मिडल फिंगर है, मिडल फिंगर का ये जो सेकेंड जॉइंट दिख रहा है टूवर्ड्स पिंकी फिंगर, यहाँ पे एक्यूप्रेशर पॉइंट है। मैंने यहाँ पे देखिए ब्लैक कलर का मार्क दिया है यहाँ पे। तो बाईलेटरल एक्यूप्रेशर पॉइंट है, दोनों हाथों में होगा, लेफ्ट राइट दोनों हैंड में। और इसमें कलर थेरेपी के लिए आपको येलो कलर अप्लाई करना है। ये तो मैं इसलिए लगाई हूँ क्योंकि येलो कलर इस पर दिखेगा नहीं आपको कि एग्जिट पॉइंट है कहाँ पे। और इस कलर थेरेपी के लिए आपको येलो कलर अप्लाई करना है। आप इससे भी अपने Hair fall की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। कंटिन्यू इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा आपको। दिन में 40 मिनट के लिए, 1 घंटे के लिए अप्लाई करिए और कंटिन्यू करिए तो भी Hair fall की समस्या बंद हो जाएगी आपकी। और स्ट्रॉन्ग ट्रीटमेंट के लिए हमें मैग्नेट चाहिए और हमको पेपर टेप चाहिए। तो पेपर टेप पे हमको ये लगाना है मैग्नेट को, ड्यूअल मैग्नेट को मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। ये जो हमारे स्किन को टच होगा वो येलो टच होगा और विजिबल होगा, ये वाइट होगा विजिबल। मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। तो आप देख लीजिए मैंने इसको टेप पे ऐसे लगा के रखा है, जो स्किन को हमारा टच होगा येलो होगा, दोनों में लगाना है, बायलेटरल है एक्यूप्रेशर पॉइंट। तो मैं आपको लगा के दिखा। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है UB54 acupressure point, urinary bladder का 54 नंबर का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। तो इस पे आप magnet therapy अप्लाई करके ट्रीटमेंट कर सकते हैं अपने Hair fall का। अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो seed therapy भी अप्लाई कर सकते हैं। Seed therapy के लिए आपको मटर के दाने चाहिए। मटर के दाल जो होती है उसको आप चाहें तो एक तोड़ेंगे तो दो भाग निकलेगा, तो उसमें आप एक इस पे एक इस पे लगाएं। बट seed therapy लगाने से क्या होगा कि आपको हर 15 मिनट बाद 20 मिनट बाद इस पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए उस पर प्रेशर देना पड़ेगा। आप प्रेशर देंगे तभी वो पॉइंट स्टिमुलेट होगी, तभी आपकी जो Hair fall की प्रॉब्लम है वो ठीक होगी। तो इसलिए हम seed therapy अप्लाई करेंगे तो इस बातों का ध्यान भी रखना है, और ये भी कि गीला ना होने पाए। गीला हो गया तो फिर वो फूक जाएगा, तो फिर अपना वो काम नहीं करेगा, प्रेशर नहीं जाएगा उस पॉइंट पे। इसलिए magnet therapy बहुत ही कारगर ट्रीटमेंट है। और इसके साथ साथ आप आंवला का इस्तेमाल कर सकते हैं, आंवला के पाउडर का अपने हेयर में, और एलोवेरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी आपकी Hair fall की समस्या दूर हो जाएगी।
अब इन चीज़ों के साथ साथ अगर नेचुरल ट्रीटमेंट पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो बहुत जल्दी से आप इसका इलाज कर सकते हैं। आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो कमेंट में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.